देश और प्रदेश के किसानों के लिए संकट के समय में संजीवनी बनी प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की राशि अब अगर किसानों ने बैंक से कर्ज भी लिया है तो यह राशि उसके खाते में पहुंचेगी और उसे यह राशि दी जाएगी। अब बैंक किसान के खाते को ना होल्ड कर पाएँगे, ना ही एटीएम ब्लॉक कर सकेंगे। मध्य प्रदेश में कृषि मंत्री कमल पटेल की तत्परता से ऐसा संभव हो पाया है कि अब किसान के खाते में प्रधानमंत्री फसल बीमा की राशि आती है तो वह इस राशि का उपयोग अपने परिवार के गुजर बसर के लिए कर सकता है। बीते दिनों कृषि मंत्री को किसानों से लगातार शिकायत मिल रही थी कि फसल बीमा योजना की राशि उनके खातों में आई, लेकिन बैंकों ने उनके खातों को होल्ड कर दिया और पैसा निकालने के लिए एटीएम ब्लॉक कर दिया। फसल बीमा योजना की राशि को लिए गए कर्ज से समायोजित कर दी गई। कृषि मंत्री पटेल की तत्परता और निर्देश पर बैंकों ने प्रदेश में किसानों को यह राशि देना शुरू कर दी है, जिस पर देवास ज़िले के किसान विधायक पहाड़ सिंह कनौजिया के नेतृत्व में किसानों का एक प्रतिनिधिमंडल भोपाल स्थित निवास पर आया और कृषि मंत्री पटेल का आभार व्यक्त किया।